सुप्रभातम साथियों, मेरा YouTube channel सुविधा 2010 में सादरपूर्वक अभिनंदन। मैं हूं रविकांत भगत। आशा है आप सभी लोग सकुशल होंगे। सुनो सुनाओ ज्ञान बढ़ाओ gk यानी कि सामान्य ज्ञान से संबंधित वीडियो सीरीज बनाने का मेरा खास मकसद यही है कि आप में ध्यान से सुनने की क्षमता वृद्धि हो, क्योंकि एक रिसर्च से पता चला है जीवन और विकास से जुड़े तथ्यों को सुनने की क्षमता घट चुकी है। बौद्धिक क्षमता में विकास होने वाले तथ्यों से हम सब धीरे धीरे दूर होते जा रहे हैं। मुझे उम्मीद है यह वीडियो प्रतिदिन कम से कम एक बार ध्यान से सुने, निश्चित है आपका आईक्यू लेवल बढ़ेगा। आज इस वीडियो के माध्यम से बात करेंगे आज घटित हिस्टोरिकल इवेंट्स यानी कि ऐतिहासिक घटनाओं के बारे में, जो हम लोगों को जानना बहुत जरूरी है। फिर बात करेंगे उन शख्सियतों के जन्मदिवस एवं पुण्यतिथि के बारे में, साथ ही साथ उत्सव एवं अवसरों के बारे में भी बात करेंगे। अंत में ताजा तरीन घटनाएं यानी कि current affairs पर एक नजर डालेंगे। इन सभी घटनाओं को एक एक करके सिलसिले सिलसिलेवार तरीके से बताएंगे। वीडियो को ध्यान से सुने, शुरू से अंत तक सुने, काम करते करते सुने, आराम करते करते सुने और दूसरों को भी सुनाएं, ज्ञान बढ़ाएं। सभी प्रकार के प्रतियोगिता परीक्षाओं में पूछे जाने वाले सामान्य ज्ञान यानी कि gk को स्ट्रॉन्ग बनाएं। आसानी से आपको, आपके आश्रिताओं को सरकारी नौकरी मिले, इसी शुभकामनाओं के साथ शुरू करते हैं आज के सुविचार से। विकास और विनाश दोनों आप ही के हाथ में है। सुनो सुनाओ ज्ञान बढ़ाओ पाठ तिरपन के इस एपिसोड में बात करेंगे देश और दुनिया में घटित महत्वपूर्ण घटनाएं जो 8 फरवरी को घटित हुआ है। पहला घटना 1238 को का है, व्लादिमीर शहर को जलाया। मंगलों ने 8 फरवरी 1238 को रूस के एक शहर व्लादिमीर को आग के हवाले कर जला दिया था। दूसरी घटना, भारत के British governor general Warren Hastings ने 8 फरवरी 1785 को भारत छोड़कर वापस लंदन चले गए। वारेन हेस्टिंग भारत में 1774 से लेकर 1785 तक कुल 11 साल गवर्नर जनरल रहे थे। तीसरी घटना, शेर अली की शहादत। 8 फरवरी 1872 को अंडमान जेल यानी कि सेकुलर जेल में शेर अली ने गवर्नर पर हमला करके शहादत प्राप्त की थी। चौथी घटना, मोरक्को संधि। यूरोप के दो देश जर्मनी और फ्रांस के बीच 8 फरवरी 1909 को एक समझौता हुआ था, जिसे मोरक्को संधि के नाम से जाना जाता था। पांचवी घटना, नेताजी का जापान यात्रा। 8 फरवरी 1943 को जर्मनी से एक नौका के जरिए महान स्वतंत्रता सेनानी नेताजी सुभाष चंद्र बोस जापान के लिए रवाना हो गए थे।
छठी घटना, राष्ट्रमंडल देशों की अध्यक्ष ब्रिटिश की महारानी एलिजाबेथ 8 फरवरी उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रपति अल देशों की अध्यक्ष बनी थी। सातवीं घटना, नेस्डेक की शुरुआत। नेस्डेक नेट डेट दुनिया के पहले इलेक्ट्रॉनिक शेयर बाजार है। इसकी शुरुआत 8 फरवरी 1971 को हुई थी। लाओस हमला, आठवीं घटना। दक्षिण वियतनामी सेना ने 8 फरवरी 1971 को लाओस पर हमला किया था। नौवीं घटना, दिल्ली में प्रीपेड टैक्सी सेवा शुरू। पहली बार 8 फरवरी उन्नीस सौ छियासी को दिल्ली हवाई अड्डे पर प्रीपेड टैक्सी सेवा शुरू की गई थी। दसवीं सेवा घटना, विकेट लेने का विश्व रिकॉर्ड। भारतीय क्रिकेटर कपिल देव ने 8 फरवरी उन्नीस सौ चौरानबे को टेस्ट मैचों में 432 विकेट लेकर रिचर्ड हेडली के बाद सबसे अधिक विकेट लेने का विश्व रिकॉर्ड तोड़ा था। उसके बाद सियोल समझौता। भारत एवं दक्षिण कोरिया के बीच 8 फरवरी 2006 को तीन समझौता हुए थे। बारहवीं घटना, जीडी बिरला पुरस्कार। शांतनु भट्टाचार्य को 8 फरवरी 2008 को जीडी बिरला पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। श्री भट्टाचार्य बेंगलुरु स्थित इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस के वरिष्ठ वैज्ञानिक थे। उसके बाद पुराना शहर का अवशेष। उड़ीसा के शिशुपालगढ़ में 8 फरवरी 2008 को खुदाई के दौरान 2500 वर्ष पूर्व पुराना शहर का अवशेष प्राप्त हुआ था। चलिए अब बात करते हैं उन महान व्यक्तियों के बारे में जिनका जन्म 8 फरवरी को हुआ था। भारतीय सिविल सेवक और प्रशासक वी टी कृष्णमाचारी का जन्म 1881 को, भारत के तीसरे राष्ट्रपति जाकिर हुसैन का जन्म अठारह को, प्रसिद्ध भारतीय ठुमरी गई शोभा गुर्टू का जन्म 1925 को, गंगटोक गोमांतक दल के सदस्य वाला देश, देसाई का जन्म 1928 को, भारत के बारहवें मुख्य चुनाव आयुक्त जेम्स माइकल लिंगदोह का जन्म उन्नीस को, गजल गायक हरजीत जगजीत सिंह का जन्म 1941 को, भारतीय हिंदी कवि अशोक चक्रधर का जन्म उन्नीस सौ इक्यावन को, भारतीय क्रिकेटर मोहम्मद अजहरुद्दीन का जन्म उन्नीस को और भारतीय महिला क्रिकेटर एकता बिष्ट का जन्म 1986 को हुआ था।
अब बात करते हैं उन महान शख्सियतों के बारे में जिनका निधन 8 फरवरी को हुआ। इस्लामी साम्राज्य के संस्थापक खुले खान का निधन बारह को हुआ। आज़ादी के लिए संघर्ष करने वाली महिला क्रांतिकारी कल्पना दत्त का निधन उन्नीस सौ पंचानबे को हुआ और महान लेखक कन्हैया लाल मानिकलाल मुंशी का निधन उन्नीस सौ इकहत्तर को हुआ। अंत में तारा ताजा तरीन घटनाओं के पर एक नजर जो 8 फरवरी 2021 को घटित हुआ। उत्तराखंड के चमोली में ग्लेशियर फटने से हुआ जल प्रलय के कारण भारी तबाही, 18 लोगों की गई जान, 202 लोग हुए लापता। भव्य राम मंदिर निर्माण में मुस्लिम समुदाय भी बढ़ चढ़कर ले रहे हैं हिस्सा। हसन अली और शाहिद शाह अफरीदी के बदौलत पाकिस्तान ने दूसरे व अंतिम टेस्ट में दक्षिण अफ्रीका को पंचानबे रन से दी मात। साथियों, यद्यपि इसे तैयार करने में पूरी सावधानी रखने की कोशिश की गई है, फिर भी किसी घटना, तिथि या अन्य त्रुटि के लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। कृपया अपने स्तर से निराकरण कर लें। इसी के साथ आज के लिए विदा लेता हूँ। कल फिर मिलेंगे। अधिक जानकारी के लिए Suvidha GK blog post dot com में जाकर विजिट कर सकते हैं। सुविधा 2010 टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ने के लिए एट द रेट सुविधा 2010 में क्लिक कर ज्वाइन बटन दबाएं। वीडियो को लाइक कर अपनों में शेयर कर कर दें, जरूरतमंदों को भी शेयर कर दें। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दें ताकि वीडियो सबसे पहले आपको मिले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत। साथियों, यद्यपि इसे तैयार करने में पूरी सावधानी रखने की कोशिश की गई है, फिर भी किसी घटनाओं, तिथि एवं अन्य त्रुटि के लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। कृपया अपने स्तर पर इसे निराकरण कर लें। इसी के साथ आज के लिए विदा लेता हूँ। फिर कल मिलेंगे। अधिक जानकारी के लिए Suvidha G K dot blog post dot com पर जाकर विजिट कर सकते हैं। सुविधा 2010 टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ने के लिए एट द रेट टेलीग्राम 2010 में क्लिक कर ज्वाइन बटन दबाएं। वीडियो को लाइक कर अपनों में शेयर कर दें, जरूरतमंदों को भी शेयर कर दें। अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दें ताकि वीडियो सबसे पहले आपको मिले। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन मंगलमय हो। जय हिंद, जय भारत।